हलो और इवन गुलशन अकाडमी में आपको एक बाई फिर से स्वागत है और आज हम इस वीडियो में गुप्त काल की प्रशासन विवस्था के बारे में चर्चा करेंगे कल की वीडियो में मैंने आपको गुप्त समराज जी को समझाया था कौन कौन से शाशक थे इसमें और उन्होंने क्या क्या किया इस विशे में पे हमने कल चर्चा की थी वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और हमारी पहले की सभी वीडियोस देखने के लिए आप लिंक पे क्लिक करके हमारी सभी वीडियोस को देख पाएंगे तो वीडियो पसंद आये तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि जब जब हम ऐसी वीडियोज डालें, आपको नोटिफिकेशन मिलता रहें। और ये हमाई जो वीडियो है, ये सभी एक्जाम्स के लिए important है। specially अगर आप तयारी कर रहे हैं, seated paper 2 के लिए, DSSB के लिए, KBS के लिए, ये किसी भी teaching exams के लिए, तो आप हमारी वीडियोज को follow कर सकते हैं। तो शल्य शुरू करते हैं, गुप्त काल की परशाशन विवस्था। देखें, गुप्त काल की परशाशन विवस्था जो थी, वो काफी उत्तम परकार की थी, ठीक है। लेकिन, गुप्त की शाशन विवस्था पूर्टा मौलिक नहीं थी, बलकि इनकी परशाशन विवस्था जो थी, वो mix रूप थी, यानि कहें कि मिस्रित रूप थी, मौरे काली परशाशन विवस्था का, साथवाहन परशाशनिक विवस्था का, साको की परशाशनिक विव बवस्था का लुएONG मिस्रित रूप गुंत्य की प्रसासनिक व्वस्था ठीक है और राजय की जो उत्पती का देवच सिध्धान्त जिसका वर्णन हमें मानुस्मिर्थी में देखने को मिलता है तो गुप्त यूग में लोग्पियं है नहीं थी इसका खंडन किया गया बाणभट के द्वारा ठीक है बाणभट जो थे वो राजी की देविये उत्पत्ती के सिध्धान्त का जो है तिरसकार करते हैं ठीक है देवता की अगर हम बात करें दो देवता विश्नु भगवान और उनकी पतनी लक्ष्मी जो है इनको बहुत माना जाता था और राजा की रक्षा और पालन वाले देवता विश्नु भगवान थे और उनकी पतनी लक्ष्मी जो है वो राज सत्ता की देवी मानी जाती थी ठीक है गुपतकाल में कई मुद्राएं ऐसे मिली हैं जिस पे जो है देवी लक्ष्मी की आकरती बनी हुई थी आगे आते हैं मौरेकाल के अगर हम बात करें तो मौरेकाल से ही सकता के विकेंद्री करण की सुरवात हो चुकी थी लेकिन गुप्त यूग से ही विकेंद्री करण की परविर्ती बढ़ने लगी थी ठीक है बढ़ने लगी थी तो विकेंद्री करन जो है हमें इसी युग से बढ़ते हुए दिखाई देता है और प्रशाशन विवस्ता के अगर हम बात कर रहे हैं तो राजा जो था उस समय राजय का परमुख होता था ठीक है और मंत्री परिशत जिसे आमात्ते भी कहा जाता ठीक है वो राजा को सलाह देने का कारे करती थी ठीक है राजा का कोई भी निर्णय होता था तो मंत्री परिशत जो है उस पर अपनी सलाह देती थी या कहें कि सलाकार होते थे यह मंत्री परिशत को आमात्ते का जाता था यह याद रखना है आपको और राजा का पद जो था वो वन्शनुगत होता था इसका मतलब यह है कि अगर राजा की मृत्यु होती है तो उसका पुत्र जो होता था बड़ा पुत्र वो ही राजा बनता था ठीक है यहाँ पर मैंने जो है कुछ विभाग लिखे हुए है और यहाँ पर उनके अधिकारी लिखे होई है यह एक्जाम में काफी पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन से विभाग का कौन सा अधिकारी था जैसे कि उच्पद अधिकारी जो है वो हुआ करता था कुमार आमत्य ठीक है कुमार आमत्य सेना का जो सेनापती होता था उसे कहा जाता था महा बल अधिकरित ठीक है महा बल अधिकरित और न्याइधीश को कहा जाता था महा डंड नायक ठीक है न्याइधीश को महा डंड नायक कहा जाता था युद्ध मंत्री जो होता था वो संदी विग्राहक कहलाता था ये ऐसा मंत्री होता था जो युद्ध में युद्ध भी करता था और समझोते का कारी भी करता था और पुलिश विभाग का जो परमुक होता था उसे डंड पाशिक कहा जाता था राजकोश का जो अधिकारी होता था उसे भंडा गार अधिकृत कहा जाता था ठीक है और लेखा विभाग का जो सर्वोच अधिकारी होता था उसे महापक्षपटलिक कहा जाता था ठीक है महापक्षपटलिक कहा जाता था और राज परसाद से संबन्दे जो विशे होते थे उनकी देखरेक करने वाले जो अधिकारी होते थे उसको कहा जाता था महा प्रतिहार ठीक है और दान विभाग का जो अधिकारी होता था उसे अग्रहारिक कहा जाता था दान विभाग के अधिकारी को अग्रहारिक कहा जाता था मौरेकाल की परशासनिक इकाई की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि परशासन की सबसे छोटी जो इकाई थी वो थी ग्राम और जो सबसे बड़ी काई थी वो थी देश ठीक है पहले ग्राम फिर पेट जिसे तैसील भी कहते थे फिर विशय फिर भक्ती फिर देश तो ग्राम का जो परमुक होता था उसे ग्राम पती कहा जाता था पेट का जो परमुक होता था उसे पेट पती विशय का परमुक जो होता था उसे विशय पती भक्ति के परमुक होता था उसे उदरिक और देश का परमुक होता था उसे गौर्ना का आजाता था ठीक है और गोपता जो था गोपता सिमान्तिक परदेशों का शाशक होता था सेमान्त परदेशों का जो है शाशक होता था और सबसे बड़ी इकाई जो होती थी वो देश थी और जूनागड अभी लेक से हमें जो है सौरास्ट को एक देश कहा गया है ये देखने को मिलता है इस्थानिय शाशन दो भागों में बटावा था नगरपरशाशन और पती कहा जाता था ग्राम प्रशाशन का जो प्रमुक होता था उसे महत्र कहा जाता था ठीक है न्याय विवस्था के अगर हम बात करें तो न्याय विवस्था भी काफी उत्तम प्रकार की थी गुप्त कालमी और जो सर्वुच न्यायथीश होता था वो जो है राजा हुआ क कुल ठीक है गुप्त काल की सेने विवस्था की हम बात करें अगर तो गुप्त काल की सेने विवस्था जो थी वो काफी उत्तम परकार की थी और जो है इसी के बल पर जो है गुप्त शाशकों ने अपने समराज्य का विस्तार किया था और उनका समराज जो है काफी विस्तरित भी था राजा के पास इस्थाई सेना हुआ करती थी सेना चार परकार की थी जिसमें थी पदरती, रतरोही, अशुरोही और गजरोही पदरती यानि पैदल सेना, रतरोही मतलब रत वाली सेना अस रोही मतलब घोडे वाली सेना और गज रोही मतलब हाती वाली सेना ठीक है तो ये चार प्रकार की सेना उस तौरान हुआ करती थी और पदती जो था पदती सेना की जो सबसे छोटी टुगड़ी थी उसे चमयू कहा जाता था ठीक है चमय कहा जाता था और गज सीना का जो नायक उता था उसे कटूक कहा जाता था और अस्व सीना का जो नायक उता था उसे अटाशव पती कहा जाता था ठीक है कर विवस्था के अगर हम बात करें तो कर जो था ये जो है राजस्व का सबसे महत्कून कह ज़कते हैं कि अंग था कर विवस्था ठीक है तो कर विवस्था जो थी वो राजा के दौर निर्धार की गई थी राजा जो होता था वो भूमे का स्वामी माना जाता था ठीक है भूमी का स्वामी जो है राजा को माना जाता था और भूमी उत्पादन का एक बटाच्छे भाग का दिकारी होता था ठीक है यानि भूमी पे जितनी पैदावार होगी उसका एक बटाच्छे हिस्सा जो है वो राजा अपने पास रखता था और कुछ अन्य परकार के करते जो मैंने आपे लिखी हुए है जैसे कि भाग भाग एक ऐसा करता जो उपद का एक बटाच्छे था यानि अगर किसी के उपज होती है तो उसका एक बटाच्छे है भाग राजा को देना होता था भोग भी एक परकार का करता इसमें क्या होता था इसमें जो है परती दिन राजा को जो फल और सबजियां भेट में दी जाते थी वो भोग करके लाता था उद्रंग उद्रंग जो था ये भी एक परकार का कर था किस से संबंदित था तो ये भूमी कर था एक परकार का और भूताबाद परतियाय भी जो एक परकार का कर था ये जब कोई जो है विदेशों से वस्तु आयात की जाती थी ठीक है तो ये पांच परकार के कर भी आपको याद रखने हैं उसके बाद अगर बात करें हम भूमी की तो भूमी जो है हमें कई परकार की देखने को मिलती थी जैसे छेत्र कहा जाता था ऐसी भूमी पर जिस पर खेती की जाती थी ठीक है और वास्तु कहा जाता था ऐसी भू पोचर कहा जाता था चारगाह भूमी पर जहां पर पशुगों को चराया जाता था और आप्रदा कहा जाता था ऐसी भूमी को जो की विवादास्पद भूमी होती थी जिस पर विवाद हुआ होता था ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही आशर करता हूं यह वीडियो जरूर कर देना चैनल को अभी तक अगर आपने subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो जो हैं आपको मिलती रहें पहले की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो link मैंने description में दे दिया है जहाँ पे click कर गया आप हमारी पहले की सभी वीडियो को दे इसी तियो